सबसकराइब करें हमारे चैनल को और वीडियो अपलोड करते ही नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को।
हेलो दोस्तों, आज सबके लिए मैं लेकर आया हूँ नया घर का नक्शा 21 फुट बाई चौंतीस फुट का। ठीक है, आइए मैं आपको बताता हूँ। वीडियो पे अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो का कम से कम पूरा देखें तो समझ में आएगा आप लोगों को। ये मैं समझता हूँ। ये हो गया आपका बेडरूम दस बाई ग्यारह का, यानी ग्यारह फुट ऐसा है और दस फुट ऐसा है। ये हो गया किचन छः फुट ऐसा है, आठ फुट ऐसा है। ये हो गया पूजा घर, ये हो गया पूजा घर, ये चार फुट चार इंच ऐसा है और छः फुट ऐसा है। ये हो गया एक और बेडरूम दस फुट बाई दस फुट, यानी दस फुट ऐसा है और दस फुट ऐसा है। अब देख सकते हैं, ये हो गया बेडरूम, बेडरूम ठीक है। और ये भी एक बेडरूम है दस फुट बाई दस फुट, यानी बेडरूम, ठीक है। और आप देख सकते हैं ये पूरा पूरा वीडियो। और ये हो गया आपका स्टार्टिंग सीढ़ी, यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं आप। सीढ़ी का स्टार्टिंग यहाँ से है। ये टोटल रूम आपका नौ फुट बाई दस का है, ऐसे नौ फुट बाई, ठीक है, दस का है ये टोटल रूम। ये आप यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे, यहाँ पे चौक होगा तीन फुट का, फिर यहाँ पे एक क्रॉस स्टेप चढ़ेगा, उसके बाद में यहाँ पे, फिर यहाँ पे आपका सीढ़ी यहाँ पे चढ़ जाएगा, ठीक है। और इसके अंदर आप सीट बैठा सकते हैं, शौचालय वाला सीट। और ये आपका टोटल नहाने वाला घर, स्नान घर हो जाएगा, स्नान घर, ठीक है। और ये आपका शौचालय हो जाएगा, शौचालय, ठीक है। अब देख लीजिए आप, ये आपका हॉल हो गया। हॉल आपका है बारह फुट चार इंच बाई सोलह फुट का, ये टोटल आपका हो गया। सोलह फुट ऐसा है, बारह फुट चार इंच ऐसा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका हॉल, ठीक है। ये हो गया आपका हॉल, आप देख लीजिए। और ये हो गया मेन दरवाज़ा आपका यहाँ से, ठीक है। आप यहाँ पे चार फुट का गेट लगाइए या छः फुट का गेट लगाइए, आपका मर्जी है। ये हो गया विंडो आपका, खिड़की तीन फुट बाई चार, यानी तीन चौड़ाई होगा, हाइट चार, तीन चौड़ाई हाइट चार। ये खिड़की एक यहाँ पे है और यहाँ पे है, चार, ये ठीक है, ये विंडो। और फिर यहाँ पे एक तीन गुना चार यानी तीन फुट चौड़ाई चार फुट हाइट, ठीक है। और मैं आपको बता रहा हूँ कि सीढ़ी का स्टार्टिंग यहाँ से आप करेंगे और यहाँ से चौक होगा, फिर यहाँ पे एक क्रॉस चौक होगा, फिर फिर यहाँ पे यहाँ पे सीढ़ी आपका चढ़ जाएगा। ये हॉल में दिखा दिया हूँ आपका। ये किचन का डोर यहाँ पे हो गया, आप देख सकते हैं किचन का डोर यहाँ पे हो गया, एक बेडरूम का डोर यहाँ पे हो गया, ठीक है। और ये डोर तो पूरा खुला रहेगा, ये भी डोर है पूरा। और एक बेडरूम का ये वाला डोर यहाँ पे है, ठीक है। और इस बेडरूम का डोर यहाँ पे है, देख लीजिए। और एक बात और ध्यान देना चाहिए कि बाहर वाला दीवार टोटल चार इंच का होना चाहिए, ठीक है। बाहर वाला दीवार टोटल चार इंच का होना चाहिए, टोटल बाहर वाला दीवार, अंदर बाहर जो जितना दीवार है वो टोटल चार इंच का है आपका, नौ इंच का इसमें दीवार नहीं है। अब रह गया, मैं कॉलम आपको गिना देता हूँ, कॉलम कितना लगता है आपको। आप यहाँ से शुरू कर दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह कॉलम लगेंगे इसमें आपको, ठीक है। आप देख सकते हैं बारह कॉलम लगेगा आपका। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके अपना राय बताएं, और अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमारे फेसबुक पेज RP Kushwaha को फॉलो करें, ठीक है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख सकते हैं टोटल।